Deepika Padukone विशेष रूप से सोचिए वो किसकी बेटी है, वो श्री प्रकाश पादुकोण जी की बेटी हैं, जिन्होंने देश को गौरवान्वित किया है अपने खेल के माध्यम से, अपनी जो उनका हुनर था, जो अपनी उनकी क्षमताएं थी उसके माध्यम से। लेकिन एक ऐसा, और ये जो रजत पट है, ये जो सिल्वर स्क्रीन है, ये कहीं शायद आज के समय में सबसे बड़ा माध्यम है लोगों से जुड़ने का। तो हाँ, एक स्त्री होने के नाते भी मैं थोड़ा ज़्यादा शर्मसार महसूस करती हूँ कि कहाँ पे ऐसे कुछ मुट्ठी भर उदाहरण एक हमारी कहते नहीं नारी जाति को कहीं शर्मिंदा करते हैं, हमें कटघरे में खड़ा करते हैं। और रही बात तो अभी तो ये नहीं, अभी तो बहुत बड़े बड़े विक्टिम कार्ड खेले जाएंगे। ये मेरा अपना मानना भी है, हम सबका ये एक प्रैक्टिकल गेन भी है समाज से कि जब इस तरह के लोग फंसने शुरू होते हैं। मैंने कहा नहीं, सुहाना खान का ट्वीट आ चुका है वो फेमिनिज्म कार्ड खेलते हुए कि वो देखा महिलाओं को ज़्यादा टारगेट किया जाता है, महिलाओं को ये किया जाता है, महिलाओं को वो किया जाता है। तो ये मेरा मानना है कि हालांकि जितने भी जो ड्रग पैडलर निकले वो तो सारे पुरुष थे, अभी ये एक ग्रुप ओपन हुआ है। आ, मुझे लगता है कि यदि सख्ती से पूछताछ होगी तो जाहिर सी बात है ऐसा हो ही नहीं सकता कि इसमें अभी पुरुष इन्वॉल्व नहीं होंगे या जो मेल्स हैं वो इन्वॉल्व नहीं होंगे। तो मेरा ये मानना है कि जागरूकता बनाए रखें, विक्टिम कार्ड खेलने दीजिए, वो तो उनका काम भी है अभिनय और वो सारा कुछ, तो वो अपना काम कर रही हैं। जो सुरक्षा एजेंसीज़ हैं वो अपना काम कड़ाई से करें, जो न्यूज़ एजेंसीज़ हैं, जो मीडिया है वो अपना काम करें, और हम जैसे जो लेखक हैं हमारा अपना काम है कि समाज को ये चेतना देते रहना कि ये चार नाम उदाहरण नहीं हो सकते, इनको खेलने दीजिए, लेकिन देश में अभी इससे श्रेष्ठ उदाहरण बाकी हैं। क्या बॉलीवुड नाम की जो थाली है वो खाली इन चार खानदानों की है जिसमें एक खान परिवार हो गए या तीन खान हो गए, एक Salman Khan का परिवार हो गया, या एक उसके बाद ये जो बच्चन साहब का परिवार ये हो गया, या कुछ ये कपूर परिवार हो गया, सैफ अली खान का परिवार हो गया, ये थाली बस इतनी सी थाली है क्या? उसमें Sushant से लेके रवि किशन जी जैसे ऐसे नाम जो बाहर से आते हैं, जो यूपी Bihar से आते हैं, हमें तो बाहर भी नहीं कहना चाहिए भाई, हम सब भारतवासी हैं, कि जो ये ये लोग दूसरे प्रदेशों से आते हैं, वहाँ पे आके काम करते हैं, ये आप कैसे कह सकते हो थाली में छेद हो गया? उसी थाली में वो भी खा रहे हैं, वो भी बैठे हैं, और उन्होंने अपनी थाली खुद से कंगना राणावत आप उनके अगेंस्ट होते हो, आप रवि किशन है उनके अगेंस्ट होते हो, Sushant के बारे में आप कुछ बोलते नहीं हो, और किसी ने ड्रग्स को लेके कुछ बोल दिया कि हाँ ये तो गटर है। हाँ मैं भी कह रही हूँ कि भाई जो जो इस तरह के दलदल में घुसा हुआ है, हाँ तो वो गटर ही है, ठीक है, उसको आप क्या धाम बोलोगे, मंदिर बोलोगे, क्या बोलोगे आप उसको? तो जया बच्चन जी ने तो जो बोल दिया उनका बोलना ही काफ़ी हो गया ये बताने के लिए कि वो किसके पक्ष में खड़ी हैं, उनकी अपनी विचारधारा क्या है।
मैम, Deepika Padukone से पूछताछ होती है और पाँच घंटे की पूछताछ में वो तीन बार रोती हैं, क्या कहेंगी आप ये इमोशनल कार्ड जो Deepika Padukone की तरफ से खेला जा रहा है?
जब हम पे बीतती है तो हम विक्टिम बनने का प्रयास करना शुरू कर देते हैं। अभी तो ये इमोशनल कार्ड खेले जाएंगे, अभी विक्टिम कार्ड खेले जाएंगे। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि सुहाना खान का भी अभी एक ऐसा ट्वीट आया है जिसमें वो फेमिनिज़म वाला कार्ड खेलना शुरू कर चुकी हैं।
आ, मैं बेसिकली कवित्री हूँ। पहले तो मैं ये बात यहाँ से शुरू करूँगी, कविता के माध्यम से मैं चार पंक्तियाँ करती हूँ कि क्योंकि हमने उदाहरण गलत चुन लिए, बढ़ावा किसने दिया? हम लोगों ने। आ, देश जहाँ पे रानी लक्ष्मीबाई, जहाँ पे माता गार्गी, जहाँ पे सीता सावित्री पद्मिनी जैसी जो परंपरा रही, वहाँ पे आज हम पूरे दिन रिया से लेके Deepika तक, फिर Sara Ali खान से लेके और जया साहा तक, और ऐसे बहुत सारे नाम इस समय टीवी स्क्रीन पे फ्लैश हो रहे हैं। तो मेरा हमेशा से ये मानना रहा है कि जो भी पुरुष करते हैं, जो हमारे साथ करते हैं, वो अकेले करते हैं। जब एक महिला पे बात आती है तो वो एक परिवार पे बात आती है, क्योंकि हम मानते हैं, क्योंकि हम जननी हैं, हम संतति देते हैं। तो मैं चार पंक्तियाँ पहले तो पढ़ती हूँ कि बेटियाँ सुतेज पुंज रेशमी किरण एक, ऐसे में निराशा वाली बात करनी है क्यों? द्वार देहरी सजाएं गगन भी भेद आए, व्यर्थ में हताशा वाली बात करनी है क्यों? और यही मातु गार्गी है जीजाबाई पद्मनी भी, ऐसे में तमाशा वाली बात करनी है क्यों? और पैरों में लगाए पंख उड़ उड़ जाए हिमा, Deepika विपाशा वाली बात करनी है क्यों? तो ऐसे ये कोई भी नाम हो, इस काम से, अभिनय क्षेत्र से, इस क्षेत्र से हमें कोई समस्या नहीं है। लेकिन जिस तरह से इसको सिर्फ ग्लैमर का एक दलदल बना दिया गया, जिस तरह से इसको ड्रग्स का एक अड्डा बना दिया गया, और मैं फिर कहूँगी कि शायद Sushant की मौत अब इसलिए भी याद रखी जाएगी लंबे समय तक कि उसने एक ऐसे दलदल के लिए वो रास्ता खोल दिया जिसको बड़ा, कहते नहीं, लाइट एक्शन कैमरा के अंधेरे में उसको उस अंधेरे में छुपा दिया गया था। अब इसको मैं रोशनी भी नहीं कह सकती, उसको छुपा दिया गया था। आप बॉलीवुड का और ड्रग्स का कनेक्शन कोई आज का नहीं है, ये केसेस बहुत पहले से होते आए, बहुत पहले से हम इस तरह के सुनते रहे कि जब से अंडरवर्ल्ड का आ, जो साया पड़ा बॉलीवुड पे, जब तब से वो ड्रग्स की एंट्री हुई, और शायद उसके पहले से भी। लेकिन ऐसा क्या रहा, Deepika Padukone विशेष रूप से सोचिए वो किसकी बेटी है, वो श्री प्रकाश पादुकोण जी की बेटी हैं, जिन्होंने देश को गौरवान्वित किया है अपने खेल के माध्यम से, अपनी जो उनका हुनर था, जो अपनी उनकी क्षमताएं थी उसके माध्यम से। लेकिन एक ऐसा, और ये जो रजत पट है, ये जो सिल्वर स्क्रीन है, ये कहीं शायद आज के समय में सबसे बड़ा माध्यम है लोगों से जुड़ने का। तो हाँ, एक स्त्री होने के नाते भी मैं थोड़ा ज़्यादा शर्मसार महसूस करती हूँ कि कहाँ पे ऐसे कुछ मुट्ठी भर उदाहरण एक हमारी कहते नहीं नारी जाति को कहीं शर्मिंदा करते हैं, हमें कटघरे में खड़ा करते हैं। और रही बात तो अभी तो ये नहीं, अभी तो बहुत बड़े बड़े विक्टिम कार्ड खेले जाएंगे। ये मेरा अपना मानना भी है, हम सबका ये एक प्रैक्टिकल गेन भी है समाज से कि जब इस तरह के लोग फंसने शुरू होते हैं। मैंने कहा नहीं, सुहाना खान का ट्वीट आ चुका है वो फेमिनिज्म कार्ड खेलते हुए कि वो देखा महिलाओं को ज़्यादा टारगेट किया जाता है, महिलाओं को ये किया जाता है, महिलाओं को वो किया जाता है। तो ये मेरा मानना है कि हालांकि जितने भी जो ड्रग पैडलर निकले वो तो सारे पुरुष थे, अभी ये एक ग्रुप ओपन हुआ है। आ, मुझे लगता है कि यदि सख्ती से पूछताछ होगी तो जाहिर सी बात है ऐसा हो ही नहीं सकता कि इसमें अभी पुरुष इन्वॉल्व नहीं होंगे या जो मेल्स हैं वो इन्वॉल्व नहीं होंगे। तो मेरा ये मानना है कि जागरूकता बनाए रखें, विक्टिम कार्ड खेलने दीजिए, वो तो उनका काम भी है अभिनय और वो सारा कुछ, तो वो अपना काम कर रही हैं। जो सुरक्षा एजेंसीज़ हैं वो अपना काम कड़ाई से करें, जो न्यूज़ एजेंसीज़ हैं, जो मीडिया है वो अपना काम करें, और हम जैसे जो लेखक हैं हमारा अपना काम है कि समाज को ये चेतना देते रहना कि ये चार नाम उदाहरण नहीं हो सकते, इनको खेलने दीजिए, लेकिन देश में अभी इससे श्रेष्ठ उदाहरण बाकी हैं।
जी। karan Johar गोवा से Mumbai आ रहे हैं और उनकी जो वीडियो है उस पर भी फॉरेंसिक एक्सपर्ट की जो जांच हुई है उसकी रिपोर्ट आ चुकी है एनसीबी के पास। अब उस मामले में भी जांच हो रही थी, karan Johar के जो चेहरे का रंग है उड़ गया। पहले तो वो सफाई दे रहे थे कि इसमें आ, मैं जो डायरेक्टर पकड़े जा रहे हैं, जो रिमांड पर जा रहे हैं, उनसे मेरा कोई लेना देना नहीं है, उन्होंने तो हमारे प्रोडक्शन में काम किया, हम उनको जानते तक नहीं है। मतलब कोई आपके यहाँ काम करता है आप उसे नहीं जानते। अब उनको लेकर जो वो जाँच रिपोर्ट आई है उसको लेकर मंथन चल रहा है karan Johar की तरफ से, लेकिन उनके चेहरे का जो रंग था वो उड़ा हुआ था। क्या कहेंगे आप karan Johar को लेकर?
आ, शायद हमें याद करना होगा karan Johar के यहाँ चलने वाली एक party का एक वीडियो जो कि स्वयं ही उन्होंने लाइव करके ट्विटर पे कर दिया था, इंस्टा पे शायद कर दिया था, और उसके बाद आ, वो वीडियो एकदम से वायरल हुआ था और जिस वीडियो में बहुत साक्ष्य थे, वहाँ पे बैठे लोगों के हाव भाव, उनका जो जो कुछ भी वहाँ पे चल रहा था, और वो सबको लगा था कि it's a kind of drugs party ही वहाँ पे चल रही थी, जिसके लिए बाद में बड़े बड़े खंडन आ गए थे। और चूंकि मैंने फिर कहा कि आ, ये शायद आ, हमारी गलती है, मैं ऐसा मानती हूँ कि जब तक धमाका ना हो तब तक कान नहीं खुलते किसी के। तो ये तो सिर्फ एक ये छोटे मोटे छोटे मोटे से उदाहरण हैं खाली। बीच बीच में यदि हम लोग सोशल मीडिया पे फॉलो करते हैं, यदि आप देखते रहते हो, तो इस तरह बहुत सारे विशेष रूप से स्टार किड्स के जो वीडियोज़ हैं इस समय तो इतने ज़्यादा ये लोग जिस जिस तरह के वहाँ से बाहर से पार्टीज़ वगैरह करके निकलते हैं, और आज के समय में जिस तरह से जो पेपराजी हैं उनके पीछे पीछे लगे रहते हैं, तो ऐसे बहुत सारे वीडियो आते हैं जिसमें आप उनके भाव भंगिमा देख के बताएंगे कि हाँ यहाँ कुछ गड़बड़ चल रहा है, ये सब कुछ शुद्ध सात्विक या आ, कम से कम जो आ, आप जितना बड़े नाम हो आपको लोग फॉलो करते हैं उस कद के हिसाब को आपकी पर्सनैलिटी को ये सूट नहीं करता। आ, लेकिन वही बात है कि जब तक धमाका ना हो हमारे यहाँ कोई चेतता नहीं है, कोई जागता नहीं है, और ये उसी का ही प्रतिफल है। तो अभी सिर्फ karan Johar क्या, मुझे तो लगता है कि अभी बहुत बड़े बड़े नाम, कम से कम समकालीन ऐसे बड़े नाम, बड़े प्रोडक्शन हाउस, क्योंकि आप ये देखिए जो लड़कियां अभी जो अभिनेत्रियां जो आई हैं वो सारे टॉप की हैं, जो उनका जो कद है इंडस्ट्री में वो सब टॉप का कैडर है, वो आया है सामने। तो अभी तो ये मुझे तो लगता है कि ये तो बस अंगड़ाई है, अभी तो बहुत कुछ आगे बाकी है।
Deepika Padukone, श्रद्धा कपूर और Sara Ali खान का जो क्रेडिट कार्ड है उसकी डिटेल्स ले ली गई है। अब तीन साल तक उन्होंने जो पिछले तीन साल की ट्रांजैक्शन है उसकी जांच चल रही है कि उन्होंने कहाँ किसको पेमेंट की है। क्या आपको लगता है जब ये सारी चीज़ें आएंगी और उसके बाद इन लोगों की गिरफ्तारी होगी, क्योंकि रिया चक्रवर्ती जिस तरीके से मना कर रही थी ड्रग्स लेने से और उसके बाद जब चीज़ों को खंगाला गया उसके बाद आज वो जेल में।
मैं तो ये चाहूँगी कि जो भी दोषी है, किसी को दोषी साबित करना हमारा कार्य नहीं है, वो न्याय, वो सुरक्षा एजेंसीज और न्याय प्रक्रिया की बात है, लेकिन तथ्यों के आधार पर, साक्ष्यों के आधार पर जिसके भी ट्रांजैक्शन सामने आते हैं, तो मुझे लगता है कि अब अब ये फंदा एक बार पड़ चुका है, तो इस बार जो सफाई है वो थोड़ा गहरे तक होगी। इसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता थी, क्योंकि हमें ये मान के चलना पड़ेगा कि कितनी लड़कियाँ ये देखकर आप वो होती हैं, अच्छा ये लोग ड्रग्स लेती हैं या ये लोग इस तरह की प्रोहिबिटेड मेडिसिन्स लेती हैं तभी ये इतना स्लिम ट्रिम ग्लोइंग रहती हैं। अच्छा ये जो अभिनेता हैं, ये इनकी लाइफ स्टाइल क्या है, इनकी बॉडी वॉडी कैसे बनी रहती है, अगर ये लोग इस दलदल में हैं तो इसका मतलब है इन दवाइयों में ऐसा कुछ है जो कि हमें आ, इस तरह का हमें एक शो शो ऑफ देता है। तो मुझे अच्छा लग रहा है, मतलब अच्छे से मतलब यही है कि एक इस तरह की जो गंदगी है वो सामने खुल के आ रही है, तो ये समाज के लिए अच्छा है, ये युवाओं के लिए अच्छा है। और अभी तो मुझे लगता है अभी तो बहुत सारे नाम सामने आने बाकी हैं, अभी तो शुरुआत भी नहीं हुई है ढंग से, ऐसा मेरा मानना है।
जी बिल्कुल। मैम, आप कवयित्री हैं और जया बच्चन जी की अगर हम बात करें तो वो भी उसी परिवार से आती हैं और कितने महान थे हरिवंश राय बच्चन।
जी। जी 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 सही।
वो कहते हैं कि बॉलीवुड पर सवाल उठाए जा रहे हैं, उसे बदनाम किया जा रहा है, जिस थाली में आपने खाया है उसी थाली में आप छेद कर रहे हैं। क्या कहेंगे आप जया बच्चन को लेकर?
उन्होंने जो बोला ना उसके बाद बाकी किसी को बोलने की आवश्यकता ही नहीं पड़ी। यदि इस समय ये मुंह बंद भी रखती, आपको देखा होगा जब से ये केस हुआ विशेष रूप से Sushant वाला, आ, सोशल मीडिया पे आ, बच्चन साहब बहुत एक्टिव रहते हैं, लेकिन उन्होंने बिल्कुल चुप्पी साध के रखी। बहुत सारे लोग, यहाँ तक कि मेरे जैसे लोग जो कि उनकी कला के प्रशंसक रहे हैं, हरिवंश राय तो खैर हम लोगों के लिए तो वो एक ईश्वर के समान है, हम उनका फॉलो करते हैं, उनको पढ़ के सीख रहे हैं, लेकिन जिस तरह से उनकी जो चुप्पी थी वो गलत थी, उस पर बहुत लोगों ने प्रश्न चिन्ह उठाए। अच्छा ठीक है, हम ये मान सकते हैं कि आप बुज़ुर्ग हैं, आप नहीं सामने आना चाहते, आप, आपकी जो मानसिक शांति है आप उसको ऊपर रखना चाहते थे, लेकिन एक अभिनेता, वो आपके लिए कोई छोटा मोटा चलता हुआ अभिनेता होगा, लेकिन भोजपुरी सिनेमा का एक बड़ा नाम है रवि किशन जी। और सबसे बड़ी बात, उन्होंने बिना किसी नेपोटिज्म के, बिना किसी भाई भतीजावाद के, बिना किसी के आ, कहते नहीं कि बिना किसी के सहारे के वो स्वयं खड़े हुए हैं। तो आप एक ऐसे स्टार को जो कि भोजपुरी Bihar में एक बड़ा नाम है, एक रिस्पेक्टेड नाम है, और बल्कि उन्होंने राष्ट्रीय स्तर की फिल्में भी की हैं, हाँ बहुत सारे पुरस्कार जीते। यदि आप उनके लिए ये बोलते हो कि वो जिस थाली में खा रहे हैं छेद कर रहे हैं, तो पहली बात तो या तो आप उस थाली की बात कर रहे हो जो सिर्फ कपूर, बच्चन या जौहर परिवार तक की है, छेद तो उन्होंने उसी थाली में ही किया ना, जिसने ड्रग्स नहीं लिए, जिसने कुछ ऐसा गलत नहीं किया, वो इस बात से क्यों डरेगा? क्या बॉलीवुड नाम की जो थाली है वो खाली इन चार खानदानों की है, जिसमें एक खान परिवार हो गए या तीन खान हो गए, एक Salman Khan का परिवार हो गया, या एक उसके बाद ये जो बच्चन साहब का परिवार ये हो गया, या कुछ ये कपूर परिवार हो गया, सैफ अली खान का परिवार हो गया, ये थाली बस इतनी सी थाली है। क्या उसमें Sushant से लेके रवि किशन जी जैसे ऐसे नाम जो बाहर से आते हैं, जो यूपी Bihar से आते हैं, हमें तो बाहर भी नहीं कहना चाहिए भाई, हम सब भारतवासी हैं, कि जो ये ये लोग दूसरे प्रदेशों से आते हैं, वहाँ पे आके काम करते हैं, ये आप कैसे कह सकते हो थाली में छेद हो गया? उसी थाली में वो भी खा रहे हैं, वो भी बैठे हैं, और उन्होंने अपनी थाली खुद से कंगना राणावत आप उनके अगेंस्ट होते हो, आप रवि किशन है उनके अगेंस्ट होते हो, Sushant के बारे में आप कुछ बोलते नहीं हो, और किसी ने ड्रग्स को लेके कुछ बोल दिया कि हाँ ये तो गटर है। हाँ मैं भी कह रही हूँ कि भाई जो जो इस तरह के दलदल में घुसा हुआ है, हाँ तो वो गटर ही है, ठीक है, उसको आप क्या धाम बोलोगे, मंदिर बोलोगे, क्या बोलोगे आप उसको?
जी।
तो जया बच्चन जी ने तो जो बोल दिया उनका बोलना ही काफ़ी हो गया ये बताने के लिए कि वो किसके पक्ष में खड़ी हैं, उनकी अपनी विचारधारा क्या है।
हम्म। जी जी बिल्कुल, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।